दोस्तों ये देख सकते हैं कक्षा नौ का अर्धवार्षिक परीक्षा का एकदम रियल पेपर है जो आपका पेपर हो रहा है, यही पेपर सभी के एग्जाम में आने वाला है। Same to same ditto question यही आ रहे हैं, पूरा पेपर आपको देख कर जाना है, यही क्वेश्चन आपके विज्ञान के पेपर में आने वाले हैं। तो चलते हैं वीडियो को स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं पहला क्वेश्चन वेरी वेरी इंपॉर्टेंट दिया कि निम्नलिखित में से सदिश राशि कौन सी है। तो मैंने आपको कई बार बताया है कि ऐसी राशियां जिसमें दिशा और परिमाण दोनों की आवश्यकता होती है उसे हम सदिश राशि कहते हैं। जैसे चाल हो गया, चाल एक अदिश राशि है, कार्य क्या है एक अदिश राशि है, दूरी एक अदिश राशि है, जबकि वेग एक सदिश राशि। क्या वेग एक सदिश राशि, इसका आंसर वेग हो जाएगा। अगर इन सभी का मात्रक आपसे पूछे तो चाल का मात्रक होता है मीटर पर सेकेंड, दूरी का मात्रक होता है मीटर, वेग का मात्रक होता है मीटर पर सेकेंड, कार्य का मात्रक होता है जूल। तो आप सभी को मात्रक भी याद करके जाना है और सदिश और अदिश राशि के बीच के डिफरेंस को भी समझ कर जाना है। दूसरा क्वेश्चन यहाँ पर देख सकते हैं दिया हुआ कि वेग समय ग्राफ की ढाल को क्या प्रदर्शित करता है। तो वेग समय ग्राफ की जो ढाल होता है वह त्वरण प्रदर्शित करता है। तो इसका ऑप्शन नंबर डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। तीन नंबर आपके सामने यहाँ पर देख सकते हैं दिया बल तथा समय अंतराल के गुणनफल को क्या कहते हैं, यानी थोड़े ही समय में लगाए गए बल को हम क्या कहते हैं, तो इसको हम आवेग कहते हैं। क्या कहते हैं, आवेग कहते हैं। इसका ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा। चार नंबर क्वेश्चन आपके सामने कह रहा है कि किसी पिंड का द्रव्यमान पांच किलो है, इस पर पंद्रह न्यूटन का बल आरोपित किया जाता है, तो त्वरण बताइए। तो आप जानते हैं बल F बराबर एम इंटू ए, क्या है एफ इंटू ए, बल का मान पंद्रह न्यूटन है और यहाँ पर देख सकते हैं पांच किग्रा का क्या है द्रव्यमान है और ए का मान ज्ञात करना है, तो पांच एक का पांच, पांच तीन पंद्रह, यानी तीन मीटर पर सेकेंड स्क्वायर इसका क्या हो जाएगा, त्वरण हो जाएगा। इसका ऑप्शन सी आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो पूरा आपको देख कर जाना है। यही क्वेश्चन आपके एग्जाम में आने वाले है। अगर आपका अभी तक एग्जाम नहीं हुआ है, अगर हो गया है तो आपके वार्षिक एग्जाम के लिए भी इंपॉर्टेंट होने वाला है। उसके बाद पांच नंबर क्वेश्चन देख सकते हैं दिया कि 36 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चल रही कार 10 मिनट में कितनी दूरी तय करेगी। दूरी बराबर आप जानते हैं चाल गुणा समय होता है। क्या होता है, चाल गुणे टाइम होता है। चाल यहाँ पर 36 है, टाइम 10 मिनट है, इसको घंटा में बदलने के लिए 60 का भाग दे देंगे, यहाँ से जीरो से कटाएंगे और छः छः में छत्तीस, तो इसका ऑप्शन नंबर ए आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, छः किलोमीटर चलेगी। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देख सकते हैं दिया कि दो पिंडों के बीच लगने वाले गुरुत्वाकर्षण बल निर्भर नहीं करता है, तो उनके आप जानते हैं गुरुत्वाकर्षण बल F बराबर G M one M two upon R square होता है। क्या होता है, G M one M two upon R square होता है। उनके बीच की दूरी पर क्या करता है, यह करता निर्भर करता है, उनके द्रव्यमानों के गुणनफल पर निर्भर करता है, इनके गुरुत्वाकर्षण नियतांक पर निर्भर नहीं करता, तो इसका ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल राइट आंसर उसका हो जाएगा। सात नंबर क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है कि अपेक्षित घनत्व का मात्रक क्या होता है? आप सभी जानते हैं घनत्व का मात्रक होता है मीटर क्यूब। क्या होता है? द्रव्यमान अपान मीटर क्यूब। तो इसमें कोई ऑप्शन नहीं है, तो इसका ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? डी इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद आठवां नंबर क्वेश्चन देख सकते हैं दिया कि शुद्ध गलती बर्फ का तापमान क्या होता है? तो जीरो डिग्री सेल्सियस होता है, लेकिन यहाँ पर केल्विन में है तो दो सौ तिहत्तर केल्विन हो जाएगा, तो इसका ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। सत्ताईस सेंटीग्रेड संगत केल्विन ताप क्या होगा? तो सत्ताईस में आप दो सौ तिहत्तर को ऐड कर देंगे तो सिंपली आपका तीन सौ केल्विन आ जाएगा, तो ऑप्शन इसका बी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। दसवां नंबर क्वेश्चन आपके सामने वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, कह रहा है कि दूध से क्रीम अलग करने की विधि को क्या कहते हैं? तो इसको हम अपकेंद्रण विधि कहते हैं। क्या कहते हैं? अपकेंद्रण विधि। इसका ऑप्शन नंबर ई आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। और ग्यारह नंबर आपका एकदम इंपॉर्टेंट है, कह रहा है कि सल्फर क्या है? आप सभी जानते हैं कि सल्फर एक अधातु है, तो इसका option number B right answer हो जाएगा। लोहे का प्रतीक क्या होता है? तो आप जानते हैं कि लोहे का प्रतीक एफ आई होता है। क्या होता है? एफ आई होता है। आर्गन का ए आर होता है, सोडियम का एन ए होता है। आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए कि मैग्नीशियम का प्रतीक क्या होता है। आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए कि मैग्नीशियम का प्रतीक क्या होता है, ऑक्सीजन का प्रतीक क्या होता है, सल्फर का प्रतीक क्या होता है। इन तीनों का प्रतीक आपको कमेंट बॉक्स में हमें बताना है। उसके बाद तेरह नंबर क्वेश्चन यहाँ पर देख सकते हैं कि एन एच थ्री में एन की संयोजकता क्या होगी? तो एन एच थ्री में जो नाइट्रोजन की संयोजकता होती है वो तीन होती है, तो इसका ऑप्शन नंबर सी आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। चौदह नंबर क्वेश्चन यहाँ पर देख सकते हैं कहा कि एक कोशिकीय जीव कौन सा है? क्लाइडोमाइनोमिनास, पैरामीशियम, अमीबा, तीनों सभी क्या है? एक कोशिकीय जीव है, तो इसका ऑप्शन डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। पंद्रह नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि शरीर की संरचनात्मक एवं क्रियात्मक इकाई किसकी बनी होती है? तो शरीर की क्रियात्मक और संरचनात्मक इकाई को हम कोशिका कहते हैं, तो इसका ऑप्शन नंबर ई आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। सोलह नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि आत्मघाती थैलियां किन्हीं कहा जाता है? आप सभी को पता है कि आत्मघाती थैली लाइसोसोम को कहा जाता है, इसका option number C right answer हो जाएगा। सत्रह नंबर क्वेश्चन आपके सामने है कि चलनी नलिकाएं पाई जाती है, तो चलनी नलिकाएं कहाँ पर पाई जाती है? जाइलम में, फ्लोएम में, कैम्ब्रियम में। तो इसका आंसर आपको हमें कमेंट बॉक्स में बताना है कि आंसर, इसका आंसर क्या होगा। मैंने इसका आंसर आपको कई बार बताया है, अगर आपने प्रीवियस ईयर पेपर को नहीं देखा है तो आप जाकर देख लीजिए, वह भी पेपर आपके लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट होने वाला है। मैं आपकी एग्जाम रिलेटेड सभी क्वेश्चन पेपर को अपलोड करता हूँ, हिंदी, अंग्रेजी, मैथ, सोशल साइंस, सभी को आप वहां पर जाकर चैनल में देख सकते हैं। उसके बाद अगला क्वेश्चन है कि कौन सी पेशी ऊतक जंतु के इच्छा अनुसार काम करती है? तो जो रेखी पेशी होती है इसके इच्छा अनुसार काम करती है। उसके बाद उन्नीस नंबर क्वेश्चन कर रहा है कि शैवाल का आपको उदाहरण बताना है, मांस, प्रोटोजोआ, प्रोटिस्टा और ईस्ट। क्या होता है? ईस्ट, इसका राइट आंसर हो जाएगा। बीस नंबर क्वेश्चन कर रहा है कि किस संघ के जंतु को जोड़ीदार टांगे पाई जाती है। किस जंतु में जोड़ीदार टांगे पाई जाती है, इसका आंसर आपको बताना है। तो आप जानते हैं कि आर्थ्रोपोडा हो जाएगा। क्या हो जाएगा? आर्थ्रोपोडा हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं वर्णात्मक प्रश्न है। वर्णात्मक प्रश्न आप में पहला क्वेश्चन दिया कि दूरी और विस्थापन में दो अंतर बताइए। आप जानते हैं कि दूरी क्या होती है, एक अदिश राशि होती है और विस्थापन एक क्या होती है, सदिश राशि होती है। चाल और वेग में आपको दो अंतर बताना है। उसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं अगला क्वेश्चन है कि कोई कार समान रूप से त्वरित होकर पांच सेकंड में 18 किलोमीटर से 36 किलोमीटर प्रति घंटा हो जाती है, तो त्वरण ज्ञात करना है। यहाँ पर देख सकते हैं 18 से 36 हुआ तो चेंज कितना हुआ, 18 हुआ। तो आपको त्वरण ज्ञात करना है। तो त्वरण होता है वेग परिवर्तन की दर अपान त्वरण। तो 18 किलोमीटर प्रति घंटा है तो पाँच बटे अठारह कर लेंगे, मीटर पर सेकेंड आ जाएगा और टाइम यहाँ पर पाँच ले रहा है। यहाँ पर अठारह अठारह कैंसिल, पाँच पाँच कैंसिल, यानी एक मीटर पर सेकेंड स्क्वायर से त्वरित होगा। क्या एक मीटर पर सेकेंड स्क्वायर से त्वरित होगा। उसके बाद अगला क्वेश्चन कह रहा है कि यहाँ पर देख सकते हैं कार का त्वरण हो गया, उतने समय में चली गई दूरी भी आपको ज्ञात करना है। क्या ज्ञात करना है? उतने ही समय में चली गई दूरी। दूरी क्या होता है आप जानते हैं, चाल गुणे समय, यानी चाल इसका छत्तीस, पाँच बटे अठारह कर लेंगे, क्या पाँच बटे अठारह गुणे टाइम पाँच है। यहाँ पर अठारह का अठारह, अठारह दूना छत्तीस, पाँच पच्चीस पच्चीस, पच्चीस दूना पचास मीटर चलेगी। कितना? पचास मीटर दूरी भी तय कर लेगी। उसके बाद संतुलित और असंतुलित बल में आपको चार अंतर बताना है, जो कि वेरी वेरी इंपॉर्टेंट होने वाला है आपके एग्जाम के लिए। उसके बाद अगला क्वेश्चन देख सकते हैं, यहाँ पर पेपर की क्वालिटी थोड़ी डाउन है, मैं आपको पढ़कर बता दे रहा हूँ। कहा रहा है कि जड़त्व किसे कहते हैं, विराम तथा गति अवस्था जड़त्व को आपको समझाना है। अथवा आपको गुरुत्वाकर्षण बल का नियम लिखिए और इसका सूत्र लिखकर जी का मात्रक भी सहित लिखिए। निम्नलिखित में से परिभाषा बताइए, विलायक का, विलेय का, विलयन का और संतृप्त विलयन का आपको क्या करना है, इस पर टिप्पणी लिखना है। छह नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि वाष्पीकरण क्या है, गर्मियों में घड़े का जल ठंडा क्यों होता है। अथवा आपको यहाँ पर ज्ञात करना है तत्व और यौगिक में अंतर, परमाणु और अणु में अंतर बताना है। अथवा आपको ठोस द्रव के अणुओं की विशेषता लिखिए, माइटोकॉन्ड्रिया की आपको संरचना बताना है और एपिथेलियम ऊतक क्या होता है इसके बारे में आपको लिखना है। तंत्रिका कोशिका की संरचना बनाइए, पादप कोशिका और जंतु कोशिका में छह अंतर दीजिए अथवा संघ प्रोटोजोआ के जंतुओं का लक्षण और उदाहरण लिखिए। तो ये पेपर आपके लिए एग्जाम के लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, तो सभी क्वेश्चन को अच्छी तरह से हल करके जाइएगा, जो कि आपके एग्जाम में पूरा का पूरा नंबर आपको दिलाएगा। तो अगर आप मैथ के पेपर में अच्छा नंबर प्राप्त करना चाहते हैं तो लेफ्ट वाले वीडियो पर क्लिक कीजिए और उसको एंजॉय कीजिए।